नमस्कार देवी और सज्जनों, जैसा कि देख रहे हैं कि आपके सामने honda amaze कार यहाँ पे खड़ी हुई है, जो कि हमारी फैमिली की पहली कार है। इसको हमने साढ़े तीन साल पहले धनतेरस के दिन परचेज करी थी। बावन हजार किलोमीटर ये अभी तक चल चुकी है। अब इसका हम रिव्यू करेंगे बावन हजार किलोमीटर पे कि क्या इसके positives हैं, क्या Negatives हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप जो है देखते रहिए। हम वन बाय वन इसके positives और Negatives को आपके सामने रखेंगे, वो भी एकदम जेन्युइन तरीके से। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए आपका अपना YouTube channel auto infotech, जहां पर आपको मिलेंगी Unbiased रिव्यूज जेन्युइनली।
तो अभी स्क्रीन में जिस बंदे को आपने देखा वो है मेरे बड़े भैया, जो आज मुझे असिस्ट करेंगे ये बताने में कि honda amaze के Negatives और positives क्या हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं honda amaze के positives से, और जो पहला पॉजिटिव मुझे लगता है वो है इस गाड़ी का डिजाइन। इस गाड़ी का डिजाइन जो है वो अपने आप में बहुत ही खूबसूरत है। आप वीडियोस में देखते रहिएगा, मैं चारों तरफ से इसके डिजाइन एलिमेंट्स को आपको दिखाऊंगा। और ये देखने में अपने सेगमेंट में बाकियों से बहुत अलग लगती है। जैसे कि ऑरा है, डिजायर है, वो भी अपनी तरह देखने में अगर आप देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन इसका जो डिजाइन है वो मुझे over a period of time बहुत अच्छा लगने लगा है और ये बाकियों से थोड़ी अलग हटके लगती है। दूसरा पॉजिटिव है इसका स्पेस और इंटीरियर। अब ये जो है ना मुंह से कह के नहीं पता चल सकता, इसके लिए मेरे को आपको जो है अपने भैया का यूज करना पड़ेगा ये दिखाने के लिए कि पांच फुट दस इंच का इंसान अगर आगे बैठा हो और पीछे भी बैठा हो तो कितना स्पेस है पीछे वाली सीट पे। तो इसके लिए चलिए मैं आपको वो चीज आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। तो इंटीरियर स्पेस दिखाने के लिए मैं भैया से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो एक बार गाड़ी को खोल के और उसमें अंदर जाएं। अब देखिए ये जो है अपनी कंफर्टेबल ड्राइविंग पोजीशन पे बैठे हुए हैं, लगभग पाँच फुट दस इंच इनकी हाइट है और उसके बाद भी ये आराम से बैठे हुए हैं। थाई सपोर्ट मैं मानूंगा कि इस सेगमेंट में इतना ही मिलता है, तो उसमें कुछ ज़्यादा कंप्लेंट कर नहीं सकते। अब मैं चाहूँगा कि आप पीछे वाली सीट पर आके बैठिए। तो आप देखिए पीछे वाली सीट पर बैठने के बाद भी अगर मैं बात करूँ नी रूम की, तो लगभग इतना नी रूम मिल जाता है, जो कि मुझे लगता है काफ़ी सफिशियंट है, क्योंकि हर बार हर जगह हर इंसान जो है छः छः फुट का ही नहीं होगा। अगर मैं बात करूं हेड रूम की, तो आप देख सकते हैं हेड रूम भी लगभग दो इंच के आसपास मैं कहूँगा वो आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। बात करूं अगर इसके तीसरे पॉजिटिव की, तो वो है इसका बूट स्पेस, जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। वैसे आप लोगों को पता ही है ये चीज़ें, लेकिन फिर भी ये best in class boot space है। 420 लीटर का मिलता है। इसके आसपास अगर कोई है तो वो सिर्फ टाटा टिगोर है जिसका 419 है। तो बूट स्पेस के मामले में भी ये गाड़ी काफ़ी शानदार है और आपको अच्छा खासा कैरिंग कैपेसिटी इसमें मिल जाता है। अब बात करें इसके चौथे पॉजिटिव की, तो वो है इसकी कंफर्टेबल राइड्स। अगर आप सिटी में रहते हैं और आप चाहते हैं आपके यहाँ पॉट होल्स वगैरह बहुत ज़्यादा हैं और आप चाहते हैं कि आपकी गाड़ी जो है उस पर से ईजिली ग्लाइड करके निकल जाए, तो ये गाड़ी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसके सस्पेंशन सेटअप जो है थोड़े सॉफ्टर साइड हैं, जिसकी वजह से जो आपकी राइड्स वगैरह हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल होती हैं और आपको नॉर्मल सिटी राइड्स में कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। पांचवी जो अच्छी चीज़ है इसकी, वो है इसका एसी। एसी जो है बहुत ही गर्म कंडीशन में भी आपको बहुत ही आरामदायक रखता है, आपके सफ़र को आरामदायक बना देता है। इवन हीटर वगैरह भी जो है बहुत ही बढ़िया हीटिंग करते हैं, तो उससे मेरे को कोई कंप्लेंट नहीं है। तो इसके एसी को भी मैं पूरे नंबर दूंगा अगर आप बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की तो। और अगर मैं बात करूं इसके छठे पॉजिटिव की, तो वो है इसका लो मेंटेनेंस कॉस्ट। इस गाड़ी को लगभग हम बावन हजार किलोमीटर चला चुके हैं और बावन हजार किलोमीटर में जो मेरे को लगता है जो इसकी सर्विसेज पे एक्सपेंस आया है वो लगभग पैंतीस हजार रुपए के आसपास है। मतलब हर जो सर्विस है आपकी लगभग नॉर्मल सर्विस जो है वो छह हजार रुपए के अंदर ही हो जाती है और जो आपकी चालीस हजार की सर्विस है वो लगभग मेरी नौ हजार रुपए पचानवे सौ रुपए में हुई थी। तो आप ये समझ सकते हैं कि सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर प्लस नाइन, लगभग तैंतीस चौंतीस हजार रुपए मुझे इसकी सर्विसेज में खर्चा करने पड़े हैं। अलग से अगर मैंने इसमें कुछ लगवाया है तो वो किसी को भी उसके चार्जेस देने ही होते हैं, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। बट फिर भी ये गाड़ी लो ऑन मेंटेनेंस है और आपके लिए काफी अच्छी साबित हो सकती है। सातवें पॉजिटिव को बताने के लिए मुझे गाड़ी के अंदर जाना होगा और गाड़ी को चलाना होगा और तब मैं आपको दिखा पाऊंगा कि उसका सातवां पॉजिटिव क्या है। तो let's get into the car. तो अगला फीचर दिखाने के लिए मैंने जैसा कि बताया था कि हमें पहले इस गाड़ी को चलाना होगा, तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं देखिए गाड़ी में पहला गियर लगा रहा हूँ, मैं अपने ग्रो गोप्रो में आप ये देख सकते हैं, और उसके बाद मैं इसको मूव कर रहा हूँ। अब आप मेरा स्पीडोमीटर देखिएगा। अब मैंने दूसरा गियर लगाया, तीसरा लगाया, चौथा भी लगा दिया। गाड़ी अभी 40 भी नहीं पहुंची है और मैं चौथे गियर में हूं, और मैं चाहूं तो पांचवा भी लगा देता हूं। देखिए 40 के नीचे ही पांचवा गियर लग गया है। और अगर मैं इस गाड़ी को अब थोड़ा डाउन भी करता हूं, देखिए मैं इसको 30 तक भी लेके आता हूं। देखिए अभी 30 से नीचे आ गई है गाड़ी, और मैं अगर इसको अभी एक्सेलरेट करूंगा तो ये गाड़ी जर्क नहीं करती है। और अगर मैं इसको चौथे गियर में डाल दूं गाड़ी को और उसके बाद इसको फर्दर डाउन लेके आऊं 20 तक भी, तो भी ये गाड़ी जो है बिल्कुल जर्क नहीं करती है। आप देख सकते हैं मैं एक्सेलरेटर नहीं ले रहा हूं अभी, और अब मैंने लेना शुरू किया है तो 20 की स्पीड जो है उस पर भी ये गाड़ी चौथे गियर में जर्क नहीं करती। तो अगर आप अपनी गाड़ी को ट्रैफिक कंडीशंस में भी चलाते हैं तो आपको जो गियर शिफ्ट्स वगैरह हैं वो ज़्यादा नहीं करने पड़ेंगे, जिससे आपके पैरों में दर्द नहीं होगा, इवन if आपके पास मैनुअल गाड़ी है तो भी। अगला फीचर की अगर मैं बात करूं तो वो है इसकी माइलेज। तो उसके लिए भी मैं आपको पहले दिखाता हूं अपनी ट्रिप। अगर आप देख पा रहे हो तो मेरी गाड़ी 139.7 किलोमीटर चली है। पिछली बार मैंने इसे फर्स्ट कट पे फ्यूल भरवाया था इसमें, और अभी टेस्टिंग के दौरान जो है इसकी माइलेज जो है वो लगभग 19 की दिखा रहा है। जब मैंने गाड़ी निकाली थी आज घर से बाहर तो 19.4 था। अब इसको हम टैंक टू टैंक चेक करते हैं, फर्स्ट कट तक ही फिर से फिल कराते हैं और उसके बाद देखते हैं कि ये गाड़ी एक्चुअल में माइलेज कितना देती है। अभी जो एमआईडी में दिखा रहा है वो 19 है, हालांकि मैंने देखा है 7 से 8 परसेंट का एरर होता है एमआईडी में, मतलब एक्चुअल माइलेज 7 से 8 परसेंट कम होती है, बट वो चीज़ देखते हैं कि कितनी सही है। अब चलते हैं पेट्रोल पंप की तरफ। भैया फर्स्ट कट तक है, फुल कर दो। अभी आप देख सकते हैं वहाँ पे मीटर जो है वो जीरो है और हमने इसमें फ्यूल डलाना शुरू किया है। अब देखेंगे इसकी actual tank to tank mileage कितनी आती है। तो फाइनल रीडिंग जो है अगर आप देख पा रहे हो तो वो है 8.19 लीटर्स, सात सौ बानवे रुपए का पेट्रोल आया। अब हम देखेंगे कि हमारी गाड़ी ने एक्चुअल माइलेज कितनी दी है। तो जैसा कि अभी आपने पेट्रोल पंप पे देखा, मैंने भराया था 8.19 लीटर्स का पेट्रोल और जो हमारी गाड़ी चली थी वो लगभग 140 किलोमीटर चली थी। तो मैं अगर इसको डिवाइड करता हूँ 140 डिवाइड बाई 8.19, तो लगभग जो माइलेज निकल के आती है वो लगभग 17.05 के आसपास है। मतलब 17 का एवरेज ये गाड़ी आपको सिटी और हाईवे का जो मिक्स है उसमें ये गाड़ी बड़े आराम से आपको दे देगी पेट्रोल में, जो कि कहीं से भी खराब नहीं है। तो अगर बात करें इस गाड़ी के Negatives की, तो पहला नेगेटिव जो मुझे लगता है वो जैसे कि पहले एक पॉजिटिव में भी काउंट होता है वो वो है इसका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सस्पेंशन है। सॉफ्ट सस्पेंशन जो होता है वो आपके सिटी राइड्स के लिए काफ़ी अच्छा होता है, बट हाई स्पीड स्टेबिलिटी जो है वो ख़राब कर देता है गाड़ी की। दूसरी चीज़, जब इसमें इस गाड़ी में पैसेंजर बैठते हैं ना पीछे वाली सीट पे और आप अपना सामान वगैरह रखते हैं, तो पीछे से पूरा पहिया जो है व्हील आर्च से एकदम टच होने को हो जाता है, जो कि देखने में इस गाड़ी की ब्यूटी को बिल्कुल ख़राब कर देता है। तो ये जो चीज़ है, इतना ज़्यादा सॉफ्ट सस्पेंशन मुझे पसंद नहीं है। अगर आप अपनी इस गाड़ी में सीएनजी लगवाने का भी प्लान करेंगे तो वो भी किसी हद तक है ना ख़राब ही होगा, क्योंकि इसके सस्पेंशन जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं और आपके लिए ना सीएनजी का जो ग्रेजुअल लोड हमेशा पड़ते रहता है पड़ते रहता है, उससे आपके सस्पेंशन बहुत जल्दी बोल जाएंगे। इस गाड़ी का जो दूसरा नेगेटिव मुझे लगता है वो है इसका जो स्टीयरिंग है ना, वो इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव नहीं है। अगर मैं दिखाऊं आपको स्टीयरिंग तो देखिए इतना तो प्ले है ही, और ये गाड़ी जो है जब नई ली थी तब भी इसमें इतना प्ले था। बीइंग अ कार इतना प्ले मेरे को समझ नहीं आता। और दूसरा इसकी रिट्रैक्टेबिलिटी का इशू है, मतलब अगर आपने इसको मोड़ा तो ये अपनी जगह पे अपनी पोजीशन पे जल्दी आता नहीं है। तो ये जो है ये बहुत ही एक मतलब डाउन साइड है इस कार का, जो कि मतलब स्टीयरिंग से आपको जो रिस्पॉन्स है ना, वो कनेक्शन वो उतना अच्छा फील नहीं कराता है। बात करूं इसके तीसरे नेगेटिव की, तो वो है इसका गियर शिफ्टिंग। जो फर्स्ट गियर है वो कई बार देखिए, अभी जैसे मैं 20 की स्पीड पे हूँ, हो सकता है इस वीडियो में ना भी दिखाई दे, लेकिन अगर मैं इसको अभी पहला गियर लगाने की कोशिश करूंगा तो देखिए अटकता है, और मतलब काफ़ी काफ़ी बार मशक्क़त करने के बाद इसमें ये गियर लगता है। और ये ऐसा नहीं है कि नई गाड़ी में नहीं होता और पुरानी में होता है, जब से ये गाड़ी ली है तब से मुझे ये दिक्कत है। और मतलब इसका कोई समाधान भी मुझे समझ नहीं आया, क्योंकि मैंने इसको बहुत बार होंडा के शोरूम में बताया है। बट हाँ, अगर आप एकदम स्टैंड स्टिल खड़े हो जाते हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, अभी तो मेरी गाड़ी मूवमेंट में थी, अगर मैं एकदम स्टैंड स्टिल खड़े हो जाऊँ तो बिना गियर अटके देखना गियर लग जाएगा।
कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ऐसा नहीं है कि गियर लगता नहीं है, बट पता नहीं क्यों अगर मोशन में है आपकी गाड़ी, दूसरे गियर में है और आपको पहले में डालनी है तो कई बार ये अटक जाती है। अगला जो नेगेटिव इस गाड़ी में मुझे लगता है वो है इसके एनवीएच लेवल्स जो हैं थोड़े ज़्यादा हैं। हालांकि ये पेट्रोल इंजन है, बट ये होंडा का 1.5 लीटर का जो आई वीटेक इंजन सिटी में यूज़ होता है उतना ज़्यादा रिफाइंड नहीं है। तो बाहर से जो रोड नॉइज़ वगैरह है और जो इंजन साउंड वगैरह है वो थोड़ा आपको इसमें एविडेंट होता है और आपको सुनाई देता है। ये चीज़ मैंने अपने honda amaze के जो लगभग दो साल पहले रिव्यू दिया था उसमें भी बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो ये जो चीज़ है ये हमेशा से इसमें थोड़ा एनवीएच लेवल्स वगैरह जो हैं not as per Honda standards. हो सकता है आपको लगे कि नहीं मेरे लिए सही है, बट मुझे सही नहीं लगा। अगला जो नेगेटिव लगता है मुझे इस कार का वो है कि इसमें रियर एसी वेंट्स जो हैं वो मिसिंग है। हालांकि इसकी एसी की परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है और मुझे इतना ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, बट फिर भी बहुत से लोगों को रियर एसी वेंट्स लगता है कि ज़रूरी होने चाहिए हर गाड़ी में, तो इसमें वो रियर एसी वेंट्स नहीं है, चाहे आप इसका टॉप एंड ले लें तो भी। तो ये एक जो चीज़ है वो डाउन साइड है मेरे लिए, अगर आप मेरी बात को मानते हैं तो। अगला जो नेगेटिव है, मैं आपको प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है, सामने सामने दिखाता हूँ। जैसा कि मैंने बताया था कि इसके आर्मरेस्ट जो हैं उसका जो इंक्लिनेशन है वो काफ़ी नीचे की साइड है, तो ऐसे अगर कोई जैसे मेरे भैया जैसा या मैं भी टॉल आदमी बैठता है तो उसे झुकना पड़ता है उस आर्म रेस्ट का सपोर्ट लेने के लिए। और दूसरी कमी जो है वो है इसके ग्रैब हैंडल्स जो हैं वो एकदम स्ट्रेट हैं देखिए, तो उसकी वजह से ना आपके सर में जो है ये ग्रैब हैंडल्स टकराते हैं अगर पीछे वाली सीट पर तीन बंदे लंबे चौड़े बैठे हों तो। तो ये एक प्रॉब्लम है इस गाड़ी की अलग। तो ये था all and all Honda Amaze के positives और Negatives के बारे में। अभी हालांकि इसका एक फेसलिफ्ट आया है जिसमें आगे हुड में जो है इंसुलेशन लगा दी गई है, पीछे ट्रंक में भी थोड़ा इंसुलेशन लगाया है, जिससे हो सकता है एनवीएच लेवल्स में थोड़े सुधार हों, लेकिन ऑल एंड ऑल यही है honda amaze. तो आपको देखना पड़ेगा कि आपकी प्रायोरिटीज क्या हैं। अगर आप शहर में गाड़ी चलाते हैं, कंफर्टेबल राइड चाहते हैं, कम गियर शिफ्ट्स वगैरह करना चाहते हैं, आपको बड़ा बूट स्पेस चाहिए, तो आप इस गाड़ी को बिल्कुल ले सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपको रियर एसी वेंट्स वगैरह चाहिए या रिट्रैक्टेबल ग्रैब हैंडल्स वगैरह से आपको दिक्कत है, या आपको गाड़ी को अपनी हाई स्पीड्स पे लेके जाना है, तो इस गाड़ी को मेरे हिसाब से नहीं लेना चाहिए। तो यही है ऑल एंड ऑल मेरी नज़र में होंडा के कुछ positives और Negatives.
बुराई चाहे जितनी कर ले पर नई गाड़ी अभी नहीं लेनी है।
<laughs> बिल्कुल सही बात है, नई गाड़ी लेना भी एक लायबिलिटी है। तो हमारे लिए तो ये गाड़ी जो है काफ़ी अच्छी है और हमारी पूरी फैमिली की सारी नीड्स को पूरा करती है। आप अपना मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर हमारा ये प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हो सके तो आपके अपने यूट्यूब चैनल Auto Infotech को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जाते जाते फिर से वही एक बात कहूंगा कि जो देश के साथ खड़े हैं उनके साथ खड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।